नमस्कार दोस्तों हमारे चनल एलेक्टिक लूचा में आपको बड़बो स्वागत है आज हम इस कंप्रेसर को आपको बिना रिले से स्टार्ट करके दिखाने वाले हैं चला कर दिखाने वाले हैं तो अगर आपकी रिले और ओवरलोड या खराब हो जाती हैं तो आप डिरेक् और ओवरलोड किसी ने हता दी है और connection भी नहीं है सब हटे हुए है तो multimeter से चेक करके आप इससी कंप्रेसर को कैसे चला कर देख सकते हैं तो पहले हम बिना multimeter से चेक करे इस कंप्रेसर को चला कर दिखाएंगे फिर multimeter से running starting common चेक करके आपको चला कर दिखाएंगे तो यह सब को जानने के लिए हमारी वीडियो का आप शुरू से हम तक देखते रहिए तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि कंप्रेसर में एक ओवरलोड लगा होता है एक PTC डिले लगी होती है दोनों में से कुछ भी चीज खराब हो जाती है तो यह आप देख सकते है कि common और running starting का आप यहां से पता लगा सकते हैं यह जिस पिन पर ओवरलोड लगा होता है यह पिन कंप्रेसर की common pin होती है और जहां PTC डिले लगी होती है यह running और starting जिस पिन पर वायर लगी है direct वायर आपकी running होती है और side में starting pin होती है अगर आपका फ्रिज अगर आपका compressor किसी ने छेड़ा नहीं है connection किसी ने छेड़े नहीं है तो आप सीधा इन्हें निकाल लीजिए बाहर निकाल लीजिए यह हम इन्हें बाहर निकाल लेते हैं इस दोनों चीज़े साथि हमने overload और relay बाहर निकाल लीजिए अब हम इसके बिना हम इस compressor को start करके देखेंगे तो जैसे कि आपने देखा overload उपर लगा हुआ था तो इस pin पर यह pin common है और यहां relay ऐसे लगी हुई थी तो यह pin running है और यह pin starting है तो अगर आपके correction पहले से किसी ने हटा रखे है relay overload अगर निकाल रखा है तो भी आप easily check कर सकते हैं multimeter से यह हमने दोनों तारे निकाल लिये साथियों और हम इन दोनों तारों को इन pinों में लगा देंगे जैसा कि आपने देखा था कि सबसे उपर वाली pin common है तो हम वहाँ एक तार लगा देंगे यह जैसे आपने देखा था कि सबसे उपर वाली पिन common है तो वहाँ हम एक तार लगा देंगे और एक तार हम running पर लगा देंगे यह आप देख सकते हैं साथियों दोनों तारे हमने लगा दी है एक running पर एक common पर स्टार्टिंग हमारी पिन खाली है तो स्टार्टिंग के लिए हमने एक यह तार में थिंबल लगा है यह आप देख सकते हैं इस तार में थिंबल लगा है और यहाँ यहाँ हम इस स्टार्टिंग में इसको लगा देंगे compressor चलाने के लिए स्टार्टिंग में एक बार current देना पड़ता है हम इस pin को यहां इस star को यहां touch कर देंगे और compressor start होने पर इसको यहां से हटा देंगे यह तार हमने touch कर दी है running और starting को आपस में short कर दी है common अलग से रख लिया तो यहां हम बिजली के board में star को लगा देते हैं यह आप देख सकते हैं कि यहासॉकिट है साथियो इस सॉकिट में कैजल हमने ऑफ रखा है अभी इसको लगा देते हैं कि इसको लगाने के बाद हम यहाän से स्विच आन करेंगे यहां हम switch on करेंगे और साथ ही start compressor को start होते ही इस ये जो तार हमने starting के साथ सौट की है तो इसको हम हटा देंगे तो यह हम देखो on करके दिखा देते हैं यह switch on किया और यह तार हटा दी तो यह compressor start हो गया साथ ही हो आप देख सकते हैं थोड़ा pass करके दिखा देते हैं, इसकी अवाज भी आपको आ रही होगी, और हम इसको गुमा करके, आपको यहाँ प्रेशर दिखा देते हैं, चेट करके, यह देखिए, कंप्रेसर स्टार्ट हो शुका है, तो यह तो स्टार्ट हो गया साथियो, लेकिन जब रिले और अवरलोड और उसकी कि तारे पहले से कनेक्ट है, अगर आपने डिसकनेक्ट ही है, तो आपको पता होगा कि कौन सी कॉमन है, कौन सी रनिंग है, कौन सी स्टार्टिंग है, मैंने आपको बता दिया कि कैसे देखे कि कौन सी तार रनिंग है, कौन सी स्टार्टिंग है, अगर पहले से कोई तारे ह हटा देता है तो आप कैसे चेक करेंगे तो भग हम आपको दिखा देती है तो यह हमारा साथ institutional पर लगा दिया है आप देख सकते हैं वी भी आईगी और continuity भी आईगी तो अगर कि पहले से किसी ने तार हटा रखी है तो आप running starting common का कैसे पता करें तो यह आप देख सकते हैं साथ यो तीन पिने हैं तो तीन पिनों में क्या होता है यह common होती है common का मतलब यह आए कि एक इसमें running winding से वायर जुड़ी हुई है और एक वायर इस्टार्टिंग वायनिंग से जुड़ी हुई है तो अगर हम यहां से यहां भी एक तार जुड़ी हुई है कोई भी रनिंग है कोई भी स्टार्टिंग है तो वह हम चेक करेंगे तो जहां सबसे ज्यादा ओम्स यहां सबसे ज्यादा reading जहां आती है तो वह running और starting है साथ हो यह देखिए 81 आ रही है यहाँ 81 reading है और यहाँ अगर हम देखे 58 तो यहाँ से थोड़ी कम है यहाँ 27 27 तो यहाँ जो सबसे कम reading है यहाँ साथ यो running है यह running winding है और इससे जो थोड़ी ज़्यादा reading है वह starting winding है और जहाँ सबसे ज़्यादा reading आती है वह एक तार running की है और एक तार starting की है तो इससे हमें पता चलता है कि यह दोनों तो running और starting है, तो यह है, यहां से running winding है, यहां चेक करते हैं, तो starting winding है, तो यह है pin हमारी सबसे उपर वाली common है, और right side वाली हमारी सबसे, come reading है, इसलिए running winding है, और सबसे, left में, starting winding है, यह देखिए, तो हमें क्या करना है running और common में एक एक वायर लगा दी है हमने running और common में यह आप देख सकते हैं इसे हम हटा देते हैं और एक वार यह हमने बढ़ा के रखी थिंबर लगा करके हमने start करने के लिए तो यहां यह वायर हम लगा देते हैं और फिर से एक वारी इसको start करके देख लेते हैं तो यह हातार हमें यहां short कर देनी है starting के साथ में और जैसे हम switch on करेंगे तो यह हातार हमें यहां से हटा देनी है यहां हमारा switchboard लगा वा है और जैसे ही हम switch on करेंगे तो यहां से यह starting से wire को हम हटा देंगे यह देख सकते हैं कि हमने लगा दी अतार और यहां हमारा switch है और यहां हमारा एकाथ switch पर है एकाथ इस wire पर है तो यहां से हम switch on करते हैं यह देखिए और यह हमने वायर हटा दी तो आप देख सकते हैं साथी है यह कंप्रेसर स्टार्ट हो गया यहां से आप देख सकते हैं यह सक्षन है और यहां से डिस्चार्ज है तो साथी हो सारे ही फिरिजों में इसी तरह का कंप्रेसर लगा होता है किसी भी कंप्रेसर हो उसमें तीन पी नहीं होंगी एक कॉमान एक रनिंग एक स्टार्टिंग अगर आपकी रिले और अवरलोड खराब हो जाये तो आप इसको कैसे स्टार्ट करके देख सकते हैं अगर ऐसे चलाने से कंप्रेसर चल जाता है तो आप रिले और अवरलोड नया लगा दें और आपका फ्रिश्ट ठीक हो जाएगा तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसे लगी अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें अगर आपको नहीं अच्छी लगी तो आप डिसलाइक जरूर करें और हमारी नई वीडियो आने वाली नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आज की वीडियो में इतना ही जै हिन जै भारत